और वहीं दिली के सदर बाजार मार्केट में ओमी क्रॉन को लेकर जाग रुकता अभ्यान चला गया उत्रे दिली नगर निगम के पूर्व मेर जैप्रकाश ने तूटी चौक से यह अभ्यान चलाया आपको बता दे इस अभ्यान का लोगों पर कोई असर होता दिखाई नहीं दिया है यहां बाजारों में बीड़ रहें कई लोग बिना मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालं नहीं करते देखे गए है कि आज हम सदर बजार में हैं और सदर बजार एश्या का सबसे बड़ी मार्किट है और यहां पर हजारों दुकंदारों को परिवारों को रोजगार मिलता है और पूरे देश से लोग यहां खरिदारी करना आते हैं लेकिन जिस परकार से देश के अंदर ओमी करोन पाउं पसार रहे तो उसके लिए जन जागरन अभियान चलना बहुत जुरूरी है लोगों को अवेर करना जुरूरी है अभी हम जैसे बजार में निकले तो लगबग 80% लोगों ना मास्क लगा रखा है लेकिन फिर भी जिनके पास मास्क नहीं है उनके पास मास्क कुपलब दो सभी दुकंदार अपनी दुकान पर भी मास्क रखें दिली में करोना की तीसरी लहर ओमी कौन दस्तक दे चुका है और हम लोग इस वक्त मौशूद हैं दिली के सदर बजार इलाके में और आप मेरे पीछे देख सकते हैं क कि यहां पर भारी तादात में बीड मौशूद है यहां के लोगों के बीच खासा करोना का कोई डर देखने को नहीं मिल रहा हूँ और मैं आपका ध्यान दिलाना चाहूंगी कि कुछ लोगों ने तो यहां पर मास्क भी नहीं पहना हुआ कि उन्हें करोना का कोई खौफ हो इसी के मदे नजर आज दिली के महपूर्फ महपूर्ज है करोना की तीसरी लहर दिली में दस्तक दे चुकी है उससे अवेर रहीं शोशल डिस्टिंस का पालन करें मास्क जरूर लगा कर लगे लेकिन इस बजार की हालत देखकर ये साफ अंदाजा लगा जाया सकता है कि यहां पर किसी भी तरीके का ना ही शोचल डिस्टेंस को पालन किया जा रहा है ना ही लोगों ने मास्क लगाया हुआ है और यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई भी सुवीधा ना ही पुलिस द्वारा ना ही M.C.D. द्वारा मोया है कि लोगों को जागुरूप किया जाए लोगों के बीच में शोचल डिस्टेंस का पालन कराया जाए करोना की तीसरी लहर दिली में दस्तक दे चुकिया आगे क्या होता है जागुरूप अभ्यान कितना असर डालता है दिली की जनता के हो यह देखने वाली बात होगी दिली से जनतंत्र टीवी के लिए अपने सही होगी मुहम्माद आसिफ के साथ भावना के रिपोर्ट अजनतंत्र टीवी अप अविलेबल अंगूगल प्ले अप्सू दोणोड़ अपनाव